नमस्कार आप सभी को। दुष्यंत कुमार की दो पंक्तियों से शुरू करना चाहूँगी। हाथों में अंगारे लिए सोच रहा था, हाथों में अंगारे लिए सोच रहा था, कोई मुझे इन अंगारों की तासीर बताए। तो राजनीति के भविष्य के कुछ अंगारे लेकर मैं आज उपस्थित हुई हूँ और उनकी तासीर का कुछ एहसास है मुझे। और इसी उम्मीद के साथ कि जो हमारे देश की भविष्य की राजनीति है कुछ और उज्जवल और प्रज्वल ये करेंगे। तो मेरे साथ सुष्मिता देव, आपका तारुफ करवाती हूँ। सुष्मिता देव मेरे साथ मौजूद हैं, कांग्रेस की राष्ट्रीय महिला की अध्यक्ष यहाँ पर हैं और तमाम और उपाधि से मौजूद हमारे साथ हैं। जयंत चौधरी हमारे साथ हैं यहाँ पे, आरएलडी के उपाध्यक्ष हैं। जयंत, बता दें, पश्चिमी उत्तर प्रदेश की राजनीति में खासा दखल रखते हैं और जब 2014 के चुनाव हुए तो आरएलडी को एक भी सीट नहीं मिली थी, लेकिन इस साल जो कैराना का उपचुनाव हुआ उसमें जो राजनीतिक गठजोड़ हुआ वो तो हुआ ही, साथ ही जो ज़मीनी मेहनत हुई, पहली सांसद मुस्लिम महिला, वो भी महिला चुनकर आरएलडी से यूपी से आई। हमारे साथ राघव चड्ढा मौजूद हैं आम आदमी पार्टी के, आ, सबसे युवा हैं यहाँ, बता सकते हैं युवा आम आदमी पार्टी के नेता हैं, राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं। हमारे साथ यहाँ पर राघव अवस्थी मौजूद हैं, ये भी सुप्रीम कोर्ट में लॉयर हैं और साथ ही आरएसएस की विचारधारा हमें यहाँ पे समझाएंगे। और सबसे छोटे यहाँ पे अंकिव बसोया मौजूद हैं, एबीवीपी के अध्यक्ष अभी चुने गए हैं जो डूसू के इलेक्शंस हुए। तो आइए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले सुष्मिता से ही मैं सवाल पूछना चाहूँगी। सुष्मिता, NDTV_Yuva ये हमारा कार्यक्रम है और एक डेटा जो हम सबके सामने हमारे देश में आता है कि 60% आबादी, 60% आबादी जो हमारे देश की है 35 साल से कम की है और 50% आबादी 25 साल से कम उम्र की है। कांग्रेस के लिए ये डेटा क्या है? कांग्रेस इस युवा को कैसे देखता है?
जो आंकड़े आप दे रहे हैं, दे रहे हैं उससे एक और आंकड़ा मैं जोड़ देती हूँ कि इलेक्शन कमीशन इंडिया की जो लास्ट 2014 के आंकड़े हैं उसमें द प्रोपोर्शन ऑफ विमेन, महिलाएं जो वोट देने के लिए आज बाहर आई हैं, उनका डिफरेंस पुरुषों से सिर्फ 1.46 है। सो, uh, ये महत्वपूर्ण डेटा इसलिए है क्योंकि हमें आने वाले चुनाव में ये सोचना है कि ऐसे कौन से मुद्दे हैं जिनसे, जिनको लेकर हम उनके बीच में जाना चाहते हैं। और इस चुनाव और पिछले चुनाव में एक अंतर होगा कि देश की जनता डिलीवरी डिलीवरी पे मेरे मेरे को लगता है फोकस करेंगे। क्योंकि वादे मैनिफेस्टो एक मुद्दा होता है और परफॉर्मेंस दूसरा मुद्दा होता है। सो युवा और महिलाओं को लेकर हर पार्टी को सोचनी चाहिए कि किस तरह से हम उनको राज़ी करें कि हमारा नैरेटिव क्या है, हमारी नीति क्या है जो उनके जीवन को छू सकती है। और महिला और युवा जिस तरफ झुकेंगे, मेरा ये मानना है अगले चुनाव में सरकार उन्हीं की बनेगी।
ठीक है। जयंत, आप पश्चिमी उत्तर प्रदेश की राजनीति को समझते हैं। जो युवा की जब हम डेटा की बात करते हैं तो एक ऐसे युवा का तस्वीर सामने आती है जो जीन्स पैंट पहने हुए या लड़कियां जो संभ्रांत यूनिवर्सिटीज़ में जा रही हैं, शहरों में बसती हैं। जो हमारा ग्रामीण भारत का युवा है, जो इन आंकड़ों में तो दर्ज है, लेकिन आप उसकी उपस्थिति को कैसे समझते हैं? क्या प्लेटफॉर्म आरएलडी उन युवाओं को दे रहा है?
देखिए, आपका अच्छा सवाल है। शहरीकरण एक फिनोमिना है और पश्चिमी उत्तर प्रदेश, क्योंकि आपने कहा है कि मैं उस विषय पे फोकस करूं, ध्यान दूं, यहाँ बड़े बड़े शहर हैं, पुराने शहर हैं। एक जो मैं महसूस करता हूँ, क्योंकि मैं गांव में जाता हूँ, नौजवानों से मिलता हूँ, जो चेंज आया है, दस साल पहले एक समाज का जो ढांचा था, जो गांव की परंपराओं में या गांव के जो एल्डर्स हैं, जो जिनके हाथ में नेतृत्व की क्षमता थी या उनके हाथ में बागडोर थी, जो उनके फैसले होते थे गांव में रहने वाले लोग उसको निभाते थे। अब वो सोशल जो है सिस्टम चेंज हो गया है, बहुत गति से चेंज हो गया है। अब जो है इन्फ्लुएंसर, फैसला लेने वाले लोग, वे लोग हैं जो शहर में नौकरी कर रहे हैं, क्योंकि पहले अगर उस परिवार की आमदनी खेती से आती थी, आज उसी परिवार की आमदनी उस नौजवान पर निर्भर है। तो वोट, समाज के फैसले, घर के फैसले, उनमें ज़्यादा दखल अब नौजवानों की है गांव में भी। और इसलिए गांव का नौजवान, उसके अंदर एक एनर्जी है, उसके अंदर एक उत्सुकता है। हाँ, सवाल ये है कि हमें उसे सही दिशा में ले जाना है।
हम्म।
आ, हमने देखा है किस तरह से अगर हम सही डायरेक्शन नहीं देते तो वो क्या हो सकता है। आज उसके अंदर एक गुस्सा भी मैं जज करता हूँ। हम लोग पब्लिक लाइफ में हैं, मैं समझता हूँ कि लीडर जो भी हो, आज कोई है जिस पे पद है, कल को कोई और होगा। बड़ी जिम्मेदारी होती है कि हम कैसे जो समाज के हित हैं उनको सुरक्षित रखें, दिशा दें, जो समाज में अच्छी बातें हैं उनको उभारें, जो कुरीतियां हैं, जो ऐसी भावनाएं हैं द्वेष की, गुस्से की, जिनसे झगड़े हो सकते हैं, जिनसे उन्माद पैदा हो सकता है, जिनमें जात, जातिता की भावना जिनमें छिपी है, जिनके पीछे, उन भावनाओं को दबाएं।
गुस्से की बात की आपने, क्या गुस्सा, आपने कुछ छात्रों से बात की जो आप गुस्से का जिक्र कर रहे हैं?
गुस्सा है because देखिए जॉबलेसनेस है, जो उनके परंपरागत फैमिली के काम थे, उस पहचान से वे नौजवान अपने आप को जोड़ के नहीं चलना चाहता। उसे ये भी मालूम है कि उससे उसका गुजारा नहीं होने वाला है। तो एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह उसके ऊपर लगा हुआ है। और वहीं वो सपने देखता है, क्योंकि मीडिया से कनेक्टेडनेस एक आ गई है, उसको पूरी दुनिया की तस्वीर उसके सामने है, वो व्हाट्सएप पे है, सोशल मीडिया पे है।
जी। मोबाइल सबके पास है। जी बिल्कुल।
यस, सो उसे, और ये एक और चीज़ है, यूपी इतना बड़ा राज्य है, 20 किलोमीटर में भाषा बदल जाती है, पानी बदल जाता है, वो सब लोग जानते हैं, पूरे देश में है। लेकिन यूपी के नौजवान की मैं कह सकता हूँ कि वो ये चाहता है, कहीं ना कहीं उसके मन में ये फीलिंग है कि हम लोग बहुत ताकतवर थे, हमारे देश हमारे देश की राजनीतिक सत्ता भी हमारे हाथ से है और हम लोग जो फैसला लेंगे तो हम करवट लेंगे तो देश बदल जाएगा, क्योंकि शायद राजधानी के समीप ही लोग रहते हैं।
बिल्कुल। तमाम प्रधानमंत्री यूपी से आए हैं।
सो इसलिए और भी ज़्यादा उनके अंदर एक अवेयरनेस।
जी बिल्कुल। जी। राघव आपसे दिल्ली में आप आम आदमी पार्टी की सरकार है और जब आप लोग आए थे तो आपने सबके लिए वाईफाई की बात की, बसेस में मार्शल्स की बात की। बहरहाल वो हो ना सका या हुआ वो इसलिए नहीं है क्योंकि जो तमाम खींचतान चलती रहती है, लेकिन आम आदमी पार्टी के सामने नज़रिए में जो युवा है वो शहरी युवा ही है।
देखिए, आम आदमी पार्टी इस समय दिल्ली में सरकार चला रही है। दिल्ली में गांव देहात भी है, दिल्ली में शहर भी है। गांव देहात का युवा भी आम आदमी पार्टी से जुड़ा है, शहर का युवा भी आम आदमी पार्टी से जुड़ा है, बट ज़्यादा इलाका दिल्ली में जो पड़ता है वो शहर का पड़ता है। तो इसलिए जाहिर सी बात है कि शहरी युवा ज़्यादा अट्रैक्ट हुआ। गांव देहात आउटर दिल्ली में है, बिल्कुल है। वहाँ का युवा, मैं दिन रात दक्षिणी दिल्ली के गांव देहात में घूम रहा हूँ, वहाँ युवाओं से बात कर रहा हूँ, बिल्कुल युवा आम आदमी पार्टी से जुड़ा हुआ है और युवा बहुत पॉलिटिकली अवेयर है। जो युवा है, आप युवाओं से बात करें तो आज वो जाति धर्म के डमरू पे नहीं जाते हैं, वो पूछते हैं, हमसे भी सवाल पूछते हैं, अन्य पार्टियों से भी पूछते हैं, नौकरी के सवाल पूछते हैं, बेरोजगारी के सवाल पूछते हैं, व्यवसाय के सवाल पूछते हैं, वाईफाई के सवाल पूछते हैं, स्किल डेवलपमेंट के सवाल पूछते हैं। तो अवेयर युवा है, चाहे शहर का युवा हो या गांव देहात का युवा हो,
तो क्या आप कह रहे हैं कि युवा जो है पूरा अवेयर है कि राजनीतिक परिस्थितियां क्या हैं या उसके हक क्या क्या उम्मीदें हैं उनकी?
बिल्कुल पहले से कहीं ज़्यादा अवेयर है। और मैं खुद युवा पीढ़ी से ताल्लुक़ रखता हूँ, युवाओं के बीच रहता हूँ। आज का युवा पॉलिटिकली अवेयर है, उन्हें पता है कि कौन सा नेता क्या वादा कर रहा है, ये करेगा कि नहीं करेगा, कौन सा वादा जुमला है, कौन सा वादा वास्तव में होगा।
ये ये बहुत बड़ी बात आप कह रहे हैं कि कौन सा नेता क्या वादा कर रहा है, पूरा करेगा कि नहीं, क्योंकि ये सवाल तमाम नेताओं पर लागू हो सकता है। राघव अवस्थी, आपसे सवाल ये है कि आप आरएसएस से जुड़े हुए हैं। जब भी कोई प्राकृतिक आपदा होती है तो आरएसएस हमेशा कहती है कि वो जाकर मदद करती है। जब चुनाव होते हैं बीजेपी के लिए तमाम आरएसएस कार्यकर्ता ज़मीनी काडर के तौर पर काम करते हैं और ज़मीनी का काम करके पार्टी को जिताते हैं। उनकी जो बीजेपी की जीत में आरएसएस का बहुत बड़ा श्रेय है। लेकिन 2014 से देखा है कि जब से नरेंद्र मोदी जी की सरकार आई है, 30 प्रतिशत इजाफा हुआ है आरएसएस में, और ये सिर्फ बीजेपी के कारण नहीं, नरेंद्र मोदी के कारण हुआ। तो ये मानते हैं जो आरएसएस का विस्तार हुआ, जो आरएसएस का विकास हुआ, वो नरेंद्र मोदी जी के कारण ही हुआ।
इसमें दो चीज़ें मैं कहना चाहूँगा। पहला तो ये है कि आरएसएस का प्रचार प्रस्तार प्रसार तो पहले भी हो रहा था, लेकिन लोगों ने दिलचस्पी उसमें लेनी अधिक तब शुरू करी है जब से नरेंद्र मोदी सत्ता में आए हैं। और नरेंद्र मोदी की जो अभूतपूर्व जीत हुई थी 2014 में और उन्नीस सौ चौरासी के बाद पहली बार हुआ देश।
तो उनकी वजह से, उनकी वजह से विस्तार हुआ, आप ये नहीं मानते हैं?
नहीं, अब मैं, मैं दूसरी बात पे आ रहा हूँ।
हम्म।
और नरेंद्र मोदी जी के सत्ता में आने के बाद नरेंद्र मोदी जी के बैकग्राउंड के बारे में लोगों ने जानने की कोशिश करी, लोगों को पता चला कि ये राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रचारक रहे हैं, तो फिर आरएसएस में अपने आप से दिलचस्पी बढ़ी और लोगों ने जो आरएसएस की शाखा में शिरकत करना शुरू किया। पर इसमें जो एक लार्जर पॉइंट है वो समझने वाला ये है कि जो जब युवा है आरएसएस की शाखा में जाता है तो वो ये देख अपना तो क्षेत्र निर्माण भी करना चाहता है, राष्ट्र निर्माण भी करना चाहता है, और साथ में जो दिल्ली बेस्ड लटियंस एलीट इतने साल से बैठा हुआ है और कहीं ना कहीं जितनी क्षेत्रीय पार्टियां हैं वो भी उन्हीं की सैटेलाइट ही हैं आज की तारीख में, चाहे जयंत चौधरी जी की राष्ट्रीय लोकदल हो, अखिलेश यादव जी अभी यहाँ बैठे हुए तो उनकी समाजवादी पार्टी है। तो ये जो वंशवाद की डायनेस्टिक एंटाइटलमेंट की राजनीति करने वाले जो लोग हैं उनको कहीं ना कहीं जो है उखाड़ फेंकने का, केवल राजनीतिक क्षेत्र से नहीं, देश के हर क्षेत्र से उखाड़ फेंकने का जज्बा आज युवा में है।
राघव, राघव, अगर वंशवाद तो एक बहुत बड़ा मसला है जिसको मैं भी बात करूंगी उस पर, क्योंकि जो बीजेपी के भी तमाम नेता हैं उनके जो वंशज हैं और जो उनके बच्चे हैं वो सब आप सब राजनीति में हैं।
बिल्कुल बिल्कुल नहीं, अब मैं इसका इसका उत्तर देना चाहता हूँ, उत्तर दूंगा, छोटा सा उत्तर दूंगा।
नहीं, मैं, मैं अभी उसमें, उसमें नहीं, राघव, राघव,
आप पैट्रिक फ्रेंच की किताब पढ़ें, पैट्रिक फ्रेंच की बहुत बढ़िया किताब है, 2011 में लिखी गई है। ये आपकी बात सही है कि ऐसा नहीं कि भारतीय जनता पार्टी वंशवाद से बिल्कुल मुक्त है, लेकिन परसेंटेज अगर आप हेरिडिटरी एमपीज की देखें तो सुष्मिता जी बैठी हुई है कांग्रेस पार्टी की, उसमें सबसे ज्यादा है।
राघव, राघव, मेरा जो आपसे सवाल था, जो मैंने आपको युवाओं से जुड़ा ये पूछना चाह रही हूँ कि जो शाखाएं हमारे देश में, ये आरएसएस के एनुअल उसमें कहा गया अट्ठावन हज़ार नौ सौ छिहत्तर शाखाएं हैं और हर रोज़ सैंतीस हज़ार एक सौ नब्बे लोकेशंस में हर सुबह इन शाम सुबह जो लोकल पार्क्स होते हैं उसमें लोग मिलते हैं आरएसएस के। कितने युवा इसमें होते हैं, कुछ आकलन है?
काफ़ी युवा होते हैं, मैं खुद भी जो है देखता हूँ, अब तो युवाओं की संख्या जो है खासी बढ़ती जा रही है और बहुत सारे युवा हैं जो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री वगैरह में काम करते हैं, तो उनके लिए तो शाखा शाम को ऑर्गेनाइज करने का भी एक इनिशिएटिव लिया गया है।
हम्म।
तो युवा तो जो है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के साथ हमेशा से है और रहेगा। मीडिया को हाँ आप देखना ज़्यादा प्रारंभ हो गया है।
अंकित बसोया हमारे साथ मौजूद हैं। अंकित, आप अभी पढ़ ही रहे हैं और आप राजनीति से जुड़े और आप अध्यक्ष का पद आपने अभी जीता है, क्या इसको आप अपने एक करियर के तौर पर देख रहे हैं?
सबसे पहले तो मैं अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का कार्यकर्ता होने नाते धन्यवाद करना चाहूँगा एबीपी का कि उनने एक अंकित बैसोया जो कि एक बहुत ही मध्यम वर्ग से आने वाला छात्र है, उसे डूसू का प्रेसिडेंट बनाने लायक समझा और उसे एक नेतृत्व सिखाया कि इस तरीके से आप लीडरशिप कर सकते हैं। तो एबीपी का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा। पहले मैं आपसे जहाँ तक कि राजनीति की बात है, एबीपी हमें सिखाती है स्टूडेंट एक्टिविज्म, और मैं कहता हूँ कि दिल्ली विश्वविद्यालय या फिर भारतवर्ष में कोई भी यूनिवर्सिटी है, हर एक स्टूडेंट को स्टूडेंट एक्टिविस्ट होना चाहिए। सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल फील्ड में नहीं, चाहे वो किसी भी फील्ड में हो, चाहे वो सोशल फील्ड में हो।
अंकित, मेरा सवाल ये था, क्या आप इसे अपने लिए एक रोज़गार के तौर पर, करियर के तौर पर देख रहे हैं? क्योंकि जो रोज़गार एक ऐसा एक समस्या है और हर युवा अपने लिए एक भावी भविष्य देखता है कि उसको अपने घर को, परिवार को देखना है, पालना है, पोसना है।
देखिए,
तो आपको लगता है कि आपके लिए जी
आप मेरे पर्सनली पूछ रहे हैं, मतलब मैं, मैं पर्सनल स्टैंड क्या है इस चीज़ पे, मैं पर्सनली क्या ऑप्ट करना चाहूँगा करियर के रूप में?
आपकी आवाज़ में सुन नहीं पा। जी,
आप पता करना चाह रहे हैं कि पर्सनली मेरा खुद का क्या,
आपके लिए क्या ये करियर है? राजनीति में आप भविष्य में अपना करियर देखते हैं?
मैं ज़रूर अपना भविष्य राजनीति में देखता हूँ और इसका श्रेय मैं सिर्फ सिर्फ एबीपी को देना चाहूँगा कि उनने मेरे जैसे मत
हम्म। क्या लुभाता है आपको कि इसमें करियर के तौर पर देखना?
देखिए, ये युवा, ये युवा का सेशन है, इसलिए युवा के बारे में बोलना चाहूँगा।
हम्म।
अगर देश में किसी को कोई चीज़ समझ सकता है तो युवा समझ सकता है।
हम्म।
युवा को पता है कि आगे जहाँ देश को किस तरीके से संभालना है।
हम्म।
जैसे पेड़ की जड़ होती है, उसी तरीके से, उसी तरीके से युवा देश की जड़ है और युवा ही आगे नेतृत्व संभाल सकता है।
नहीं तो अपने परिवार का भरण पोषण कैसे करेंगे आप, अगर आप इसे लॉन्ग टर्म करियर के तौर पर देख रहे हैं?
देखिए, जहाँ तक कि
मैं ये जानना चाह रही हूँ आपसे, कुछ सोचा आपने या अभी यूनिवर्सिटी में, क्योंकि पढ़ाई इतनी करनी नहीं पड़ती, क्योंकि मैं कहीं सुन रही थी ज़्यादा क्लासेस में तो आप गए नहीं, आप प्रचार में ही बिजी थे।
जी, अगर नहीं, प्रचार तो हमारा खाली एक महीने दो महीने का होता है, उसका पढ़ाई तो हमारे रेगुलर चलती ही रहती है।
हम्म। हम्म।
और हमारे यूनिवर्सिटी के जो लिंगदोह कमेटी का रूल है उसके हिसाब से आप, आपकी अटेंडेंस होगी, आपके नंबर होगी, तभी आप चुनाव लड़ सकते हो।
हम्म।
तो पढ़ाई पे तो अगर आप स्टूडेंट एक्टिविस्ट हो तो आपको पढ़ाई पे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता।
हम्म।
आप पॉलिटिकली भी और नॉन पॉलिटिकली भी स्टूडेंट एक्टिविस्ट रह सकते हैं।
आपने अपनी तमाम क्लासेस अटेंड की हैं बुद्धिस्ट स्टडीज़ की?
जी नहीं, बुद्धिस्ट में तो मेरा फर्स्ट ईयर है वैसे, उससे पहले जिस कॉलेज में रहा हूँ मैंने वहाँ पे सारी क्लासेस अटेंड करी है।
हाँ हाँ, ठीक है, ठीक है। सुष्मिता, रोज़गार को लेकर सवाल, आ, क्या आ, अपने आप में जो हमारी भविष्य में जो ये युवा मौजूद हैं, क्या रोज़गार इसमें देख सकते हैं?
क्या? सॉरी
क्या रोज़गार राजनीति में उनको नज़र आता है? क्यों जुड़े हमारे देश के युवा, क्यों जुड़े राजनीति से?
सी, अगर आज मुझसे कोई पूछे कि आपका पेशा क्या है, मैं कहूँगी वकालत है, क्योंकि I have a degree in L L B L L M, मैंने 10 साल प्रैक्टिस किया है।
हम्म। हम्म।
ये अलग बात है कि राजनीति में आने के बाद uh, मुझे वक्त प्रैक्टिस के लिए नहीं मिलता। मैंने 2010 या 11 में I give up my profession क्योंकि देखिए राजनीति एक ऐसा फ़ील्ड है कि इसमें आप अपनी तनख्वाह को देखकर नहीं जा सकते। इसमें कोई टाइमिंग्स नहीं है। uh, इसमें आप लोगों से जुड़ते हैं और लोगों की समस्या से आपका वक्त जुड़ा है। इसलिए ऐसा नहीं कि आप सुबह पाँच बजे नहीं काम करेंगे या रात के दो बजे नहीं काम करेंगे। अगर कहीं आपकी ज़रूरत एक जनप्रतिनिधि के हिसाब से रात के या सुबह चार बजे आपकी ज़रूरत हो, आपको जाना पड़ेगा। सो, राजनीति को अगर हम पेशे की तरफ़ तरह देखें तो इसमें कोई प्रमोशन की गारंटी नहीं है।
हम्म।
इसमें डिमोशन नहीं होगा मेहनत करने से उसकी भी गारंटी नहीं है। तो राजनीति को कभी भी अगर आप पेशे की तरफ़ देखेंगे उसमें डाउनफॉल आएगा।
हम्म।
My father I mean see I tell you something मेरे father he said about dynasty but I learn one thing from my father.
आप क्यों आए? आ, आप राजनीति से क्यों जुड़े? ji.
He says अगर आप सोचेंगे कि राजनीति is to put food on your table राजनीति is your job फिर आप किसी भी हद तक जाएँगे रहने के लिए क्योंकि वो आपकी ज़िंदगी है।
हम्म। हम्म।
पर अगर आप राजनीति को देखेंगे कि मैं आज नीति बनाने के लिए राजनीति में हूँ नीति के बारे में सोचने के लिए राजनीति के में हूँ और जो भी दायित्व मुझे मेरी पार्टी देगी उस उस फ़ील्ड में काम करने के लिए हूँ एक परिवर्तन लाने के लिए मैं पॉलिटिक्स में आई हूँ।
हम्म।
इसलिए जब आपको कोई चीज़ सूट नहीं करेगा आप उससे पीछे भी हटने की हिम्मत रखेंगे।
हम्म।
राजनीति में आना बहुत आसान है पर कितने ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि मुझे ये चार चीज़ें पसंद नहीं आई मैं राजनीति छोड़ रही हूँ।
हम्म। हम्म। जो आपने कहा कि राजनीति में आना बहुत आसान है, शायद इतना आसान नहीं है।
वही लोग कर सकते हैं जो राजनीति को पेशा नहीं समझते।
मेरा सवाल जयंत आपसे ये है कि एक समय जो हमारे देश के जो नेता थे, हम जब गुलाम रहे उसके बाद जो एक शीर्ष नेतृत्व आया, बापू आए, पंडित नेहरू आए, अगर राघव की बात करें तो पंडित मदन मोहन मालवीय थे, तमाम जो एक शीर्ष नेतृत्व था हमारा, वो एक विचारधारा के तहत हमने देखा राजनीति एक प्रोफेशन के तौर पर सामने था। लेकिन अब धीरे धीरे हम देखते हैं कि जो क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स बहुत हो गया और तमाम लोग ऐसे राजनीति से सब जुड़ना चाह रहे हैं, लेकिन क्या लालायित करे राजनीति से जुड़ने के लिए किसी युवा को? क्योंकि कुछ परिवारों के तहत तो हम कह सकते हैं, जो अब राघव ने सवाल उठाया या सुष्मिता है, आपके तो दादा प्रधानमंत्री रह चुके हैं, तो जो परिवारवाद की तरह आता है वो सवाल मैं दूसरा करूंगी, लेकिन पहले ये क्यों जुड़े कोई राजनीति से जब आपका भरण पोषण नहीं है, सिर्फ बदलाव के लिए है? तो बदलाव के लिए तो एक समय के बाद, क्योंकि खुद Sushmita King's College of London से एल एल एम कर चुकी हैं और दस साल वकालत कर कर आई हैं, तो क्या है इसमें सत्ता, पावर जो खींचती है?
अब देखिए, आप जो सवाल कर रही हैं ना, ये बिल्कुल वाजिब बात है और मैं राजनीतिक जवाब आपको दे सकता हूँ, लेकिन असलियत क्या है वो जितने लोग बैठे हैं आपको भी पता है।
हम्म हम्म हम्म
जब तक जो मतदान करता है उसके जहन में असल मुद्दे नहीं रहेंगे, वो उस आधार पे वोट नहीं करेगा। अगर वोटिंग पब्लिक के लिए मुद्दे नहीं है तो हम यहाँ क्यों चर्चा कर रहे हैं? अगर करप्शन मुद्दा नहीं है, क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स मुद्दा नहीं है, तो पॉलिटिकल पार्टी जो लोग चला रहे हैं वो कहेंगे भाई विनेबल कैंडिडेट लाओ, जीतने वाले उम्मीदवार लाओ, अगर यही लोग जीत रहे हैं तो इन्हीं को टिकट मिलेगा।
हम्म हम्म
तो एक, एक अभिमन्यु की तरह हम देश के मतदाता आम लोग चक्रव्यूह में फंसे हुए हैं। ये चक्रव्यूह कैसे तोड़ेंगे?
हम्म
अंडा आएगी पहले, मुर्गी आएगी। मेरे दादाजी चौधरी साहब, चौधरी चरण सिंह जी अपने नैतिकता के लिए माने जाते हैं। वे एक समाज सुधारक भी थे, अर्थ, अर्थशास्त्र के विषय पर उन्होंने किताबें लिखी हैं, उनका एक अपना दर्पण था, एक विचारधारा थी। और चौधरी साहब ये मानते थे कि जो कुछ भी है, leader has to set an example, ऊपर से नीचे बहता है।
हम्म हम्म
अगर आज कोई मुख्यमंत्री है, कोई बड़े पद पे बैठा है विराजमान, अगर उसके नैतिकता पर ही सवाल उठ रहे हैं या ये माना जाता है कि वो एक, एक संप्रदाय विशेष के लिए काम कर रहा है या उसी से जुड़ाव रखता है, तो फिर वह चीज़ नीचे तक पहुंचेगी। आज मैं समझता हूं कि शायद मोदी जी किसी को नहीं कह रहे हैं कि जाके उसको मारो, लेकिन उनका नाम लेके या साहस लेके कि अब वो हैं, अब हम पे हमें कोई दंड नहीं मिलेगा, लोग जाके आम राह चलते आदमियों को छेड़ रहे हैं, मार रहे हैं।
ठीक है, मैं
तो it's about, it's about value system.
हम्म हम्म
तो अगर वैल्यू सिस्टम पॉलिटिकल पार्टीज भी एस्टेब्लिश नहीं कर पाई, ये हम सबकी जिम्मेदारी है।
बिल्कुल बिल्कुल। और राघव चड्ढा तो खुद सीए यहाँ पे आए हैं, लेकिन राघव अवस्थी, मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी, क्या जो ये सोशल मीडिया है is the new muscle power in our country ना, आपको ये लगता है सोशल मीडिया क्या ये एक नया मसल पावर के तौर पर उभर कर सामने आ गया? कैसे आकेंगे? आप ब्लॉग्स भी लिखते हैं इसलिए मैं
मुझे आपका प्रश्न जो है थोड़ा कम समझ में आया, पर मैं जो समझ में आया पहले मैं वो बताता हूँ, आपके प्रश्न को अपने शब्दों में पैराफ्रेज करता हूँ। आपने ये कहा कि जो सोशल मीडिया है उसको यूज करके जो है, हाँ।
क्योंकि देखिए जो बीजेपी पार्टी है उसने तमाम अपने मेंबर्स, दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है कह के नंबर स्टैटिस्टिक्स सामने रखे हैं, और चेष्टा लोगों की यही रहती है कि एक तरह से ज़्यादा से ज़्यादा मीडिया में उपस्थिति हो।
जी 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 हम्म।
मैं आपसे ये समझना चाह रही थी एज अ थिंकर, क्योंकि आप विचारक हैं, क्या आपको लगता है कि सोशल मीडिया ने एक तरह से औजार दे दिया है लोगों को, एक पटल तो दिया है अपनी बात सामने रखने के लिए, लेकिन जो राजनीतिक दल हैं, जो राजनीतिक संगठन काम कर रहे हैं, उसमें अपना दखल, अपना अंदाज, अपनी उपस्थिति दर्ज कराने का एक नया आयाम हम सबके सामने आकर खड़ा हो गया है, जिसको कंट्रोल करना किसी भी पार्टी के लिए मुश्किल हो रहा है।
बिल्कुल नहीं, मैं एक चीज़ बताता हूँ, सोशल मीडिया से जो सबसे अच्छी चीज़ हुई है कि आज से जैसे मान लीजिए आप 40 साल पहले का एक अपना थ्रोबैक में हम जाते हैं, फ्लैशबैक में, तो हम देखते हैं कि वही कुछ नेता होते थे, उनके कुछ संपादकों से साठगांठ होती थी और वही लोग मिलके जो है जो अखबारों में छापते थे वही जनता के पास जाता था। और एक तरीके से ये एक थॉट पुलिस की तरह था जो जॉर्ज ऑरवेल ने 1984 में लिखा है। तो ये जो परवेजिव थॉट पुलिसिंग थी जो हमारी पॉलिटी में घुस गई थी, सोशल मीडिया के आने के बाद ख़त्म हो गई है। और मेरा जो विचार है मैं वो रख सकता हूँ सोशल मीडिया पे, और मेरे पास जो है कोई एडिटर ऐसा नहीं है जो कॉम्प्रोमाइज्ड है, जो मेरी बात को जो है आ, काट सकता है या मेरी बात को एडिट या सेंसर कर सकता है।
मैं इसलिए पूछ रही थी राघव, इसलिए हाँ। ठीक है ठीक है।
तो सोशल मीडिया तो लोकतंत्र को सबसे ज़्यादा स्ट्रेंथ।
ठीक है, मैं इसलिए ये सवाल पूछ रही थी कि हमने देखा सुष्मिता किस तरह से मध्य प्रदेश में जब बीजे कांग्रेस को अपने नेताओं का चुनाव करना था, जब टिकट देने थे, तो कहा गया कि आपकी इतनी ट्विटर लाइक्स होनी चाहिए, इतना फेसबुक में आपको पसंद होना चाहिए। तो अपने आप में ये एक ऐसा माध्यम बन गया है जिससे लोग अपने कार्यकर्ताओं, नेताओं को आंक रहे हैं।
ये सच है कि सोशल मीडिया का रोल बढ़ता जा रहा है, पर मेरा मानना है कि सिर्फ सोशल मीडिया से किसी नेता का विचार नहीं हो सकता कि वो कितने पॉपुलर हैं या अनपॉपुलर हैं।
हम्म।
मैं इतनी टेक सैवी तो नहीं हूँ, पर हाल ही में बॉट्स को लेकर बहुत बड़ा मुद्दा हुआ था बिटवीन बीजेपी एंड कांग्रेस की who has used bots. So अगर भारतवर्ष को देखा जाए, बहुत करोड़ों लोग हैं जो सोशल मीडिया से नहीं जुड़े हैं। It is also a reality. इसलिए सोशल मीडिया का एक एडवांटेज ये है कि तुरंत जो इमीडिएट मैसेजिंग उसमें होता है, और जो नेताओं का फेसबुक या व्हाट्सएप या ट्विटर पे जो रीच है, उससे ये भी पता लगता है कि उनका डिजिटल रीच कितना है, जो मायने रखता है आज की डेट में चुनाव में।
हम्म। हम्म।
पर वही सिर्फ क्राइटेरिया होना चाहिए, मेरा मानना है वो सही नहीं होगा।
हम्म।
पर definitely it plays an important role. पर आप जो सवाल कर रहे थे about the muscle of social media, muscle of social media मैं मानती हूँ एक नेगेटिव एस्पेक्ट है।
Yes. हम्म। हम्म।
आपको कोई भी कुछ भी कहकर,
जैसे हमने देखा कि राहुल गांधी कैलाश मानसरोवर गए, उनकी उनकी पिक्चर्स ट्वीट हुई, लेकिन दूसरी तरफ जो सत्ता पक्ष है, बीजेपी के मंत्री नेता की वो फेक पिक्चर्स हैं। तो उस लिहाज से जब ये इस तरह का द्वंद्व चलता है, ये हमारी राजनीति को किस स्तर पर लेकर आता है जयंत? राघव, आप, आप कोई भी बोल सकता है, राघव चड्ढा आप भी बोल सकते हैं।
देखिए मैं आ, मैं समझता हूँ कि अब ट्विटर वॉरियर्स की एक नई फौज तैयार हुई है।
हम्म, या, हम्म,
ये पॉलिटिक्स के लिए भी बैरियर टू एंट्री खड़ा कर गई है।
हम्म, हम्म, हम्म,
टेक्नोलॉजी हमें जोड़ती भी है, टेक्नोलॉजी एक्सक्लूड भी करती है। बहुत से लोग अब इस दायरे के बाहर भी जा चुके हैं।
हम्म,
और सवाल यह है कि अब ये कहाँ तक, कहाँ जाके रुकेगा, ये भी स्टेट के लिए समझना मुश्किल है, एक आम नागरिक के लिए समझना मुश्किल है।
हम्म,
हमारे देश में कोई प्रिवेसी का कानून नहीं है और भाषा बदल रही है।
हम्म,
देखिए, मैं तो मानता था वायरल शब्द बुखार होता था, अब वायरल हर एक नौजवान से पूछे मैं चाहता हूँ वायरल हो जाए।
हम्म।
Disruption, disruption was given a negative connotation when I was growing up कि डिसरप्ट हो जाएगा, you know, गति टूट जाएगी। आजकल people are, you know, they want disruption.
अच्छा, मुझे कहा जा रहा है मैं audience, या ठीक है, ऑडियंस से कोई सवाल पूछना चाहेगा?
So समय बदल रहा है।
जी, एक सवाल पूछ सकते हैं।
मेरा सवाल राघव जी से है। आ, आ, रा- राघव जी आप, जी जी जी, आरएसएस पहले कहा जाता था कांग्रेस के बारे में कि रिमोट कंट्रोल कहीं और है, आज रिमोट कंट्रोल आपको नहीं लगता है कि नागपुर में है? क्योंकि आप संगठन मंत्री अपॉइंट करते हैं, आप अपने आप को संगठ एक सांस्कृतिक संगठन कहते हैं, लेकिन सारी चीज़ें वहीं से डिसाइड होती हैं। तो क्या वक्त नहीं आ गया है कि आरएसएस खुलकर मैदान में आ जाए? क्यों उनको जनसंघ की ज़रूरत पड़ती है या क्यों उनको बीजेपी जैसे संगठन की ज़रूरत पड़ती है? तो वो अपने आप को पॉलिटिकल क्यों नहीं डिक्लेयर कर लेते हैं?
मैं इसका जवाब देना चाहूँगा। पता नहीं आपने वॉल्टर एंडरसन की नई किताब पढ़ी है या नहीं पढ़ी है, पर मैं आपको आगाह करूँगा कि यदि आरएसएस की वर्किंग को आपको समझना है तो बहुत अच्छे से आपको उस किताब में समझाया गया है। आरएसएस ये बात सही है, जितने आनुषंगिक संगठन है उसमें हर स्तर पे जो है ऑर्गेनाइजेशन सेक्रेटरी या संगठन महामंत्री जिसको कहा जाता है वो अपॉइंट करती है, पर उसका काम कोऑर्डिनेशन का होता है। डे टू डे वर्किंग में अगर आप देखेंगे तो बहुत बार ऐसा होता है कि भारतीय जनता पार्टी का या भारतीय जनता पार्टी की सरकार का किसी विषय पर कोई ओपिनियन होता है और स्वदेशी जागरण मंच का कुछ और होता है या भारतीय मजदूर संघ का कुछ और होता है, तो सबसे ओपिनियन लिया जाता है। आरएसएस का काम जो बहुत हद तक ये होता है कि जितने आनुषंगिक संगठन है उनके बीच में कोऑर्डिनेशन हो और सब एक दिशा में काम करें। ये कहना कि आरएसएस बीजेपी, मतलब कि बीजेपी कहीं से रिमोट कंट्रोल से चल रही है, तो बिल्कुल मुझे नहीं लगता ये सही बात होगी। और किताब पढ़ें, किताब दो अमेरिकन हैं उन्होंने लिखी है, तो ये कोई पार्टीजन व्यू पॉइंट नहीं है।
चलिए, उम्मीद है हमारे देश में भी जल्द किताब लिखी जाए, क्योंकि तमाम जो आपने लेखकों के ब्यौरा दिया वो तमाम विदेशी लेखक हैं। अखिलेश शर्मा, मुझे कहा जा रहा है मेरे सहयोगी एक सवाल पूछना चाह रहे हैं।
मेरा सवाल जयंत जी से है। जयंत जी, आपसे सवाल ये कि अभी जिस तरह की कामयाबी आपको मिली कैराना के लोकसभा उपचुनाव में, एक बात ये कही गई थी कि जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश है उसकी आबो हवा बिगाड़ दी गई थी, तो आपको लगता है कि इस जीत के ये भी मायने हैं कि एक बार फिर से जो सांप्रदायिक सौहार्द है वो स्थापित हुआ है, सब समुदाय के लोग एक साथ वापस आ रहे हैं?
देखिए, वो एक उम्मीद जागी। इंसान इतना जीतने से नहीं सीखता जितना हारने से सीखता है। हम सब लोग हार गए, हमने सोचा कि क्या कारण रहे, दंगा उसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण था। मैं मानता हूँ कि जो जो लोग साथ चला करते थे, साथ मतदान करते थे, जो आ, हमारी पार्टी की भी रीढ़ थी, वे टूट चुकी थी। तो हमने दोबारा उसको बनाने के लिए, उस ताने बाने को ज़िंदा करने के लिए मेहनत करी है और उसके उस प्रयास का ये नतीजा आया है और एक पॉजिटिव मैसेज गया है। देखिए, मैं नहीं चाहता, कोई भी नहीं चाहता कि जहाँ मैं रहता हूँ वो क्षेत्र बदनाम हो, वे लोग बदनाम हो।
जयंत, इसी में मैं इसी
आप मुजफ्फरनगर टाइप करती निधि जी एक साल पहले, आज शायद आज भी आप गूगल में टाइप करेंगी तो जो टॉप सर्च रिजल्ट्स हैं वे दंगे से रिलेटेड हैं।
हम्म हम्म।
इसलिए मुजफ्फरनगर शामली का कोई नौजवान अगर बैंगलोर नौकरी के लिए जाता था, उसे किराए पे कोई मकान नहीं देना, देना, देना चाहता था। तो कम से कम कैराना की जीत से हमने ये साबित किया कि यहाँ के लोग कम्युनल नहीं हैं, नहीं थे, वे एक एबरेशन था। उस घटना को, उस हिंसा को लोग भुलाकर अब फिर दोबारा एक साथ।
लेकिन जयंत, परेशानी नहीं होती, आप तमाम लोग युवा मौजूद हैं कि अगर एक दलित दूल्हा अपनी बारात निकालना चाहता है तो उसको हाथरस की कहानी, कासगंज की कहानी है कि उसको पहले पुलिस पे जाना पड़ता है, पुलिस सहायता नहीं करती, अफसरों के पास जाता है वो सहायता नहीं करते, मुख्यमंत्री के पास जाते हैं मुख्यमंत्री सहायता नहीं करते, फिर जाके जो तमाम जो प्रशासन है वो मिलकर उस बेचारे की बारात निकलवाता है। तो जो हम दलितों के उत्थान की तमाम राजनीतिक दल आप सब मौजूद हैं बात करते हैं, क्यों किसी को अपनी बारात निकालने के लिए इतना दरवाजा खटखटाना पड़ता है?
ये बहुत बड़ा कलंक हम सबके लिए है। दुर्भाग्य की बात यह है कि वहाँ स्थानीय प्रशासन ने हाई कोर्ट में जाके दलील दी कि हम इसको सुरक्षित सुरक्षा नहीं दे सकते, प्रदान नहीं कर सकते, और लॉ एंड ऑर्डर को बनाए रखने के लिए हमारा ये सुझाव है कि इसको जो है अभी इजाज़त नहीं दी जाए।
हम्म हम्म
ये तो कोर्ट के आदेश थे, उसके बाद ये लोग मजबूरी में लोग गए।
हम्म हम्म
जो बुनियादी ढांचा है बदल भी रहा है, लेकिन बहुत चीज़ें अभी भी वहीं की वहीं हैं।
हम्म
आप गांव में जाके देखिए, मोहल्ला पे मोहल्ला डिवाइडेड है।
हम्म
अगर कोई जनप्रतिनिधि वहाँ काम देना चाहेगा तो वो भी तय करेगा, अगर प्रधान किस जाति का है वो अपने यहाँ कराएगा, अपने मोहल्ले में कराएगा, शायद वो दलितों के मोहल्लों में नहीं कराएगा।
हम्म।
तो ये, ये भेदभाव है आज भी, इससे मुंह नहीं मोड़ सकते।
ए, एक बिल्कुल बिल्कुल भेदभाव है, क्योंकि एक जिस बिल्कुल, और जिस तरह से एक वीडियो लॉन्च जारी किया था राजस्थान के, बिल्कुल मैं एक सवाल लेने आ रही हूँ, ए, एक जो राजस्थान, जो मैंने आपसे मसल पावर का सवाल पूछा था राघव, वो इसलिए पूछा था, हमने देखा राजस्थान में एक शंभूलाल रैगर था, उसने किसी को मारकर वीडियो डाल दिया अपना, सोशल मीडिया पे डाला था, और उसके बाद किस दल से क्या जोड़ा गया ये सामने आया। लेकिन जो इस तरह की हिम्मत लोगों में आ गई, वो अपने आप में क्या आप युवाओं के मन में चिंता नहीं डालती, क्योंकि आप तो लीगल फ्रेटर्निटी से हैं।
इसका बहुत लंबा जवाब तो नहीं होगा, मैं मैं जवाब देना चाहूँगा।
नहीं, संक्षेप में।
ये जो हिम्मत की और इम्प्यूनिटी की बात करी जा रही है, तो मुझे तो ऐसा लगता नहीं कि 2014 में हिम्मत ज़्यादा या कम हुई है। मैं 2006 में भी, मैं तो तभी भी अखबार पढ़ता था, न्यूज़ चैनल देखता था, तो मैंने पढ़ा था खैरलांजे में इंसिडेंट हुआ था और इतना ज़्यादा ग्रूसम था और उसमें नेक्रोफीलिया और पता नहीं क्या क्या देखा गया था। ऐसा इंसिडेंट तो मैंने पिछले चार साल में उसके बारे में बिल्कुल नहीं पढ़ा है। और कोई मुझे लगता नहीं ऐसी कंक्लूसिव स्टैटिस्टिकल एविडेंस है कि हिम्मत बढ़ गई हो या कम हो गई हो। मिर्चपुर के इंसिडेंट के बारे में हमें पता है।
ठीक है, आपका कहना है हिम्मत ऐसा कुछ नहीं हुई है।
तो ये मैं ऐसा नहीं है, मुझे ऐसा लगता है मोदी जी के जब से सत्ता आने के बाद ये मीडिया को जो है ये दलित मुस्लिम और ये सब थोड़ा ज़्यादा सेक्सी लगने लगा है और विदेशी मीडिया भी उसको कवर करता है, तो लोग अपना कवर कर रहे हैं, चला रहे हैं।
सुष्मिता, ठीक है, नहीं पॉस्चरिंग की बात हो जाती है क्योंकि अगर सुष्मिता, मैं महिलाओं का पूछना चाह रही थी, लेकिन जो इन्होंने शब्द का इस्तेमाल किया, क्योंकि अगर राहुल गांधी मंदिरों में जाते हैं तो हमने देखा कि प्रधानमंत्री बोरा समाज के उसमें जा रहे हैं, तो जो पॉस्चरिंग है वो आज की राजनीति में उफान पे, क्योंकि अगले साल चुनाव है।
सी Gujarat के चुनाव में मैं कई बार राहुल गांधी जी के उसमें थी, प्रोग्राम में थी।
Is it?
सी जब कोई मंदिर में जाता है या मस्जिद में जाता है या गुरुद्वारा में जाता है, वहाँ के लोगों का एक डिमांड रहता है कि आप यहाँ आइए। ऐसा नहीं है कि हम कहते हैं हम यहाँ जाएँगे इस कारण से, वहाँ जाएँगे उस कारण से। और अगर ऐसी मांग जनता के बीच में से आए, ये कहना कि मैं यहाँ जाऊँगा और वहाँ नहीं जाऊँगा, वो राहुल गांधी जी की नीति नहीं है। हाँ, उसके ऊपर चर्चा होता है, डिबेट होते हैं, लोग कमेंट करते हैं, वो उनका अधिकार है, बट it is मतलब ज़मीनी तौर पे जो माहौल होता है और उसके कारण अलग-अलग होते हैं।
ठीक है, आप कह रहे हैं लोगों की डिमांड होती। अब राघव अवस्थी एंड जयंत हमारे लिए पुशअप्स करने वाले हैं। Doesn't matter, RLD will take on.
जी ने प्रश्न पूछा था ये कि मैं फ्री टाइम में क्या करता हूँ, तो मैं ये बताना चाहूँगा, पता नहीं यहाँ पे कितने लोग हैं, गेम ऑफ थ्रोन्स कोई देखता है?
आइए।
मैं गेम ऑफ थ्रोन्स का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ और मैंने एक बार शो रनर्स को लिखा था कि मैं इंडिया में रहता हूँ, इतना मेरा हाइट और चेस्ट के डायमेंशन ये हैं, मुझे प्लीज़ एक डोथराकी हॉर्स लॉर्ड का रोल दे दें। वेस्टरोसी का तो आप देंगे नहीं क्योंकि मेरा चेहरे का जैसा रंग है, पर उन्होंने जो है रिस्पॉन्ड नहीं किया। तो अगर आप लोगों में से कोई मेरी बात पहुंचा सकता है तो गर्मी की छुट्टियों में अगर उनका कोई शूटिंग स्केड्यूल है तो मैं करने को राजी हूँ।
तो यूथ पावर जो है हमारी, जयंत।
पहले आप इनसे करें, जितने करेंगे उनसे एक ज़्यादा मुझे करना है।
अरे जी
एंड भैया आप तो स्टूडेंट लीडर हो, क्या कर रहे हो?
चलिए चलिए आइए, will be so nice.
मुझसे 21-22 साल छोटे हैं।
Thank Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you, Raghav. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Great. Thank you. Uh, thank you. Thank you. Jayant, come. Thank you so much. Thank you so much, Jayant. Raghav, thank you so much. Thank you. That was splendid. Absolutely thank you.